हेलो फ्रेंड्स, मेरा चटपटी रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं बहुत ही यूनिक सा हलवा की रेसिपी। जैसे आप देख सकते हैं कितना यम्मी दिख रहा है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये हमने एक लौकी लिए हैं। ये लौकी एकदम नरम है और घर की है, ये ताज़ी लौकी है एकदम से। तो इसका ये हम इस साइड्स को काट के निकाल देंगे और अब इसको हम छील लेंगे, इसका जो छिलका है तो इसको छील लेंगे अच्छे से और इसको धुल लेंगे और यहाँ से दो भाग में हम इसको डिवाइड कर लेंगे। और अब इसको भी हम दो भाग में इस तरह से दो पीस में कर लेंगे। और जो ये बीच का जो बीज वाला जो पार्ट्स है इसको हम नाइफ की सहायता से इसको निकाल लेंगे, क्योंकि बीज की हमको ज़रूरत नहीं है। इसको हम अलग कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल परेशानी नहीं होगी, ईजली आराम से ये अलग हो जाते हैं। तो आप ये देख सकते हैं सारे जो बीज बीज के जो पार्ट्स थे ये सारे हमने अलग कर लिए हैं। तो चलते हैं अब हम अगले प्रोसेस में। तो अब हम इसको कद्दूकस करेंगे। जो कद्दूकस करने वाले की जो साइज बड़ी है उस साइड से हम कद्दूकस करेंगे इस तरह से। तो ये कद्दूकस करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, बहुत इजीली आराम से हो जाता है। तो अब हम सारे लौकी को अच्छे से देख सकते हैं कद्दूकस कर लिए हैं। lauki ka halwa बनाने के लिए लौकी को बहुत पहले कद्दूकस करके ना रखें, नहीं तो लौकी काली पड़ जाएगी। तो अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में। तो गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और इसमें डेढ़ चम्मच हमने घर का देसी शुद्ध घी कढ़ाई में डाल दिए हैं और घी हमारा जैसे ही मेल्ट हो जाएगा अब वैसे ही हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। तो आप ये देख सकते हैं ये दस से बारह काजू है और बादाम है। तो अब इनको हम रोस्ट कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। रोस्ट करके हलवे में डालेंगे तो एकदम क्रंची बढ़िया टेस्ट आएगा। तो हमारा ड्राई फ्रूट्स जो है वो रोस्ट हो गया है। तो अब इसको एक प्लेट में हम निकाल लिए हैं। तो बाकी के जो घी कढ़ाई में बचा है उसी घी में हम ये लौकी कद्दूकस किया हुआ डाल देंगे और घी में इसको चार से पाँच मिनट हम लौकी को इसी तरह से भून लेंगे ताकि जो भी लौकी में मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। तो इस तरह से चार से पाँच मिनट लगेगा और लौकी हमारा काफ़ी अच्छे से भुन जाएगा, तो टेस्ट अच्छा आएगा हलवे में। तो अब इसमें हम ये 300 ग्राम दूध डाल दी हूँ इसमें।
ये नॉर्मल टेम्परेचर पे दूध था और इसमें एकदम बढ़िया सा टेस्ट लाने के लिए मैं इसमें ये घर की मलाई डाल रही हूँ। इससे एकदम Mawa की तरह टेस्ट आएगा और देर तक पकाना नहीं पड़ेगा। मलाई नहीं डालेंगे तो दूध ज़्यादा डालना पड़ेगा तो बहुत समय लगेगा हलवा बनाने में। इसलिए हम यहाँ पे मलाई का प्रयोग किए हैं ताकि जल्दी से हलवा बन जाए। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छे से पक रहा है। तो अब मॉइस्चर जो था वो ख़त्म हो गया है। तो अब अब इसमें हम ये सिक्सटी ग्राम चीनी डाल रहे हैं, साठ ग्राम। चीनी भी डालने के बाद अब इसमें मॉइस्चर काफ़ी होता है चीनी में तो इसको भी अच्छे से हम पका लेंगे। तो अब इसको हलवाई स्टाइल में बनाने के लिए आप देख सकते हैं, लौकी का कलर एकदम बरकरार रहने के लिए इसमें हम ग्रीन फ़ूड कलर का प्रयोग किए हैं ताकि एकदम हरा हरा लौकी की तरह हलवा भी दिखे। तो आप ये देख सकते हैं, वाह, कलर कितना प्यारा लग रहा है। तो अब इसमें हम ड्राई फ्रूट्स डालेंगे और ये थोड़ा सा इलायची पाउडर डालेंगे, इससे टेस्ट और अच्छा आ जाता है हलवे का। तो अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको कुछ ही देर तक और पका लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं हलवे से घी हमारा सेपरेट हो रहा है, एकदम साइड से दिख रहे हैं घी। तो यही पहचान है, हलवा हमारा रेडी है, बन कर के तैयार है। और इसको टर्न करने पे देख रहे हैं इकट्ठे हलवे कैसे हो रहे हैं। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसको हम एक सर्विंग प्लेट में इसको सर्व करेंगे। ये हलवा खाने में बहुत ही यम्मी लगता है, बहुत ही सुपर टेस्टी है। ये हमारे बच्चों का फेवरेट रेसिपी है हलवा। तो ये बहुत ही सुपर टेस्टी हलवा बना है फ्रेंड्स, इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और आपका ये हलवा कैसा बना मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपके प्यारे प्यारे कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। फ्रेंड्स, इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और अभी तक मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी रेसिपी आपको मिलती रहेगी। कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।